GTA 6 के इस ट्वीट को आए 10 दिन से ऊपर हो चुके हैं एंड ऐसे में बहुत से नए लीक्स और र्यूमर्स निकल के आ रहे हैं। लाइक GTA 6 में Lucia का बच्चा हो सकता है, उसकी स्टोरी की inspiration कहाँ से मिली है, AI NPCs आ सकते हैं जो कि बहुत रियलिस्टिक होंगे, उसके ट्रेलर की डेट को लेकर स्पेकुलेशन चल रही है एंड और भी बहुत कुछ। सो वीडियो को एंड तक देखना है एंड स्टार्ट करने से पहले लाइक का बटन दबा दो और games gossip india चैनल भी सब्सक्राइब कर दो ऐसी गेमिंग से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। अब एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग GTA 6 में एक चाइल्ड भी होने वाला है और वो किसी और का नहीं बल्कि Lucia का होगा। आपको पता ही होगा कि जेसन एंड Lucia दो प्लेबल कैरेक्टर्स होने वाले हैं जिसमें Lucia का शायद बच्चा अपीयर हो। ये लीक आ रहा है फ्रॉम रॉकस्टार यूनिवर्स, जो काफी पॉपुलर सोर्स है GTA and Rockstar news का। इवन ट्विटर पे तो रॉकस्टार गेम्स ऑफिशियली खुद इनको फॉलो भी करता है। सो चांसेस है कि यार इनके कॉन्टैक्ट्स भी काफी होंगे रॉकस्टार गेम्स के अंदर। एंड इन्हीं में से एक कॉन्टैक्ट का कहना है कि GTA 6 में Lucia का बच्चा भी दिखेगा। देखो इन्होंने एक जगह अपने लेटेस्ट आर्टिकल में मेंशन किया है कि it's rumoured by an internal source that Lucia has a child who appears in the game story line. अब ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये बच्चा शायद प्लेबल नहीं होगा और ना ही हम उसके साथ खेल सकते हैं क्योंकि वो सिर्फ कटसीन्स में दिखेगा, जैसे RDR 1 and RDR 2 में जैक मास्टन था। एंड एक रेडिट के लीक के अकॉर्डिंग Lucia अपने बच्चे को एक स्टोर पे छोड़ के चली जाएगी फॉर अ रॉबरी, बट उसके बाद ही वो अरेस्ट हो जाएगी। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि ये फर्स्ट टाइम होगा जब एक बच्चा अपीयर हो रहा है जीटीए सीरीज में, तो ऐसा नहीं है यार। GTA Vice City stories में मैरी बेथ विलियम्स दिखती है जो लुइजी की बेटी है, और GTA 4 में जिल वॉन क्रिस्टनबर्ग भी दिखती है जो कि बहुत अमीर फैमिली को बिलोंग करती है। अब ये दोनों ही कटसीन्स में अपीयर हुए थे एंड अगर GTA 6 में Lucia का बच्चा दिखाते हैं तो वो थर्ड टाइम होगा जब जीटीए सीरीज में एक चाइल्ड दिखेगा। वेट, आप कहोगे कि GTA 5 में जिमी एंड ट्रेसी भी तो थे माइकल के बच्चे, तो देखो भले ही उनका दिमाग बच्चों जैसा था लेकिन उनकी उम्र 18 से ज्यादा थी, जिसका मतलब वो एडल्ट की कैटेगरीज में आते हैं। अब जितने भी जीटीए गेम्स आप देखते हो मोस्ट ऑफ देम किसी मूवी या फिर टीवी शो से इंस्पिरेशन लेते हैं, फिर चाहे वो उसकी स्टोरी हो या इवन मिशंस। जैसे GTA 5 में तो बहुत सी जो फेमस हाइस्ट हैं वो हीट नाम की मूवी से ली गई हैं। ऐसी GTA 4 के कैरेक्टर निको की inspiration behind enemy lines movie के मेन कैरेक्टर से ली गई थी। इवन उसके एक्टर को तो कहा भी गया था कि आप ही निको का रोल कर लो, लेकिन उसने मना कर दिया। और Vice City game Miami Vice, the Sopranos and Scarface से बहुत इंस्पायर्ड है। अब ऐसी 2013 में एक मूवी रिलीज हुई थी जिसका नाम है the place beyond the pines, and ऐसा हो सकता है कि इस मूवी के कैरेक्टर से जेसन एंड Lucia की इंस्पिरेशन मिली हो। अगर आपने मूवी नहीं देखी तो इसके मेन कैरेक्टर हैं ल्यूक एंड रोमिना। अब इसमें ल्यूक एक स्टंटमैन है, लेकिन रोमिना और उसके बच्चे को सपोर्ट करने के लिए वो बैंक रॉबरीज करने लगता है, जिसके बाद पुलिस उनके पीछे पड़ जाती है। एंड एक फन फैक्ट बताऊं, रोमिना के बच्चे का नाम जेसन ही है। अच्छा एक और फन फैक्ट बताऊं, इस मूवी में ना रे लाइटा भी हैं जिन्होंने टॉमी वर्सेटी की आवाज दी थी वाइस सिटी में, और इस मूवी में भी उनको 15 साल की जेल होती है, बिल्कुल गेम की तरह। ऊपर से अगर आप कैरेक्टर्स की लुक कंपेयर करोगे ना जेसन एंड Lucia से, जो कि लीक्स में देखने को मिली थी, तो ये काफी सिमिलर दिखते हैं, इवन इनके फेसेस भी। एंड इसलिए लोग सोच रहे हैं कि शायद GTA 6 इसी मूवी से इंस्पायर्ड है। ऑल्सो 2015 में एक लीक आया था जिसके अकॉर्डिंग GTA 6 में दो प्रोटैगनिस्ट होंगे, एक मेल और एक फीमेल, एंड वो इस मूवी के कैरेक्टर से इंस्पायर्ड है। तो भाई 2015 में तो ना ही GTA 6 का गेम प्ले लीक हुआ था और ना ही उस टाइम जेसन शेयर या फिर टॉम हेंडरसन लीक्स दे रहे थे GTA 6 के, because everyone was busy with GTA 5। चल इस आर्टिकल ने बिल्कुल सही लीक दे दिया कि हाँ दो प्रोटैगनिस्ट होंगे, मेल फीमेल होंगे, एंड इससे लगता है कि भाई इस आर्टिकल में जो दूसरी चीज है ना कि मूवी से इंस्पायर्ड होगा, वो चीज भी सही होगी।
अब इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आप मूवी देख लो तो गेम की स्टोरी स्पॉइल हो जाएगी, क्योंकि रॉकस्टार गेम्स की आदत है कि वो बस कैरेक्टर्स एंड सेटिंग inspiration लेते हैं, पर स्टोरी अपने हिसाब से बिल्कुल नहीं लिखते हैं। अब एआई का जमाना है एंड हर कोई chat GPT, open AI, Elon Musk की बात कर रहा है, तो भाई GTA 6 कैसे पीछे रह जाए। जब टेक टू इंटरैक्टिव की अर्निंग्स कॉल हुई थी तो स्ट्रॉस ज़ेलनिक ने कहा था कि जनरेटिव एआई जो आजकल चल रहा है उससे गेम के एनपीसीज काफी फन एंड रियलिस्टिक बन सकते हैं, क्योंकि अभी क्या हो रहा है कि जो भी गेम के एनपीसीज होते हैं वो जो भी बोल रहे हैं या फिर करते हैं वो सब स्क्रिप्टेड है एंड डेवलपर्स ने बनाया है, पर जनरेटिव एआई की हेल्प से वो नेचुरली रिस्पॉन्ड कर पाएंगे। हो सकता है वो कुछ ऐसा बोले जो कि स्क्रिप्ट में था ही नहीं, हो सकता है आप उनसे बात भी कर लो जाके एंड जो भी वो बोल रहे हैं वो स्क्रिप्टेड ना हो बल्कि एआई जनरेटेड हो। जैसे चैट जीपीटी से जब आप कुछ पूछते हो तो वो स्क्रिप्टेड नहीं होता, वो तभी जनरेट किया हुआ होता है। इवन आवाज भी एआई दे सकता है एंड इसी से एक एनपीसी बन जाएगा। सो ऐसा पॉसिबल है कि GTA 6 में एनपीसीज के लिए जनरेटिव एआई का यूज किया जाए जो गेम को बहुत रियलिस्टिक बना देगा। ऑल्सो आपको याद दिला दूं कि कुछ महीने पहले एक मॉडर ने एआई एनपीसीज का मॉड बनाया था GTA 5 के लिए, जिसमें पुलिस वाले या फिर कोई और एनपीसी से आप लंबी बातें कर सकते थे एंड वो मॉड एक्चुअली में टेक टू ने टेक डाउन भी कर दिया था। सो let's see कि यार ये एआई एनपीसीज GTA 6 में हमें देखने को मिलते हैं या फिर नहीं। अब सबसे ज्यादा वेट है GTA 6 के ट्रेलर का एंड रॉकस्टार गेम्स के प्रेसिडेंट सैम हाउजर ने कहा था कि अर्ली दिसंबर में ट्रेलर रिलीज किया जाएगा, जिसका मतलब है पहले या फिर दूसरे हफ्ते में, बट स्टिल अगर डेट पता लग जाती तो इंतजार करना आसान हो जाता। एंड कुछ लोग कह रहे हैं कि रॉकस्टार गेम्स की ट्वेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी के दिन ट्रेलर रिलीज किया जाएगा, जो किसी भी दिन हो सकता है क्योंकि उसके बारे में पता नहीं है। कुछ लोग कह रहे हैं टेंथ दिसंबर को है वो, बट यार उसका कोई कंफर्म्ड सोर्स नहीं है। Then एक सेकंड स्पेकुलेशन ये है कि the game awards में ट्रेलर आएगा, because game award साल का सबसे बड़ा इवेंट होता है जहां best games of the year को वेरियस कैटेगरीज में अवार्ड दिए जाते हैं एंड नए गेम्स भी अनाउंस होते हैं। इवन जैसे ही रॉकस्टार गेम्स ने अपना ट्वीट किया उसके कुछ ही टाइम बाद जियोफ केली ने भी अनाउंस कर दिया कि गेम अवार्ड्स की डेट सेवंथ दिसंबर है। फिर उन्होंने GTA 6 के ट्रेलर को गेम अवार्ड्स में आने वाली एक पोस्ट भी लाइक करी and even Rockstar Games the Game Awards के एडवाइजरी बोर्ड पे भी है। तो हो सकता है कि इवेंट में गेम का ट्रेलर भी आ जाए, बट कुछ लोग इसके अगेंस्ट भी हैं because GTA 6 का ट्रेलर आना अपने आप में इतना बड़ा इवेंट है कि वो the game awards को अंडरमाइन ना कर दे। ऑल्सो रॉकस्टार को पैसा खर्चा करके गेम अवार्ड्स जैसे किसी शो की जरूरत नहीं है, वो जब ट्रेलर डालेगा तभी वो वायरल हो जाएगा and maybe first 24 hours में या फिर फर्स्ट वीक में 100 मिलियन व्यूज भी क्रॉस कर ले, हू नोज। स्टिल ऐसे में सिक्स्थ या फिर सेवन्थ दिसंबर ही प्रोबेबल डेट्स हो सकती है because Rockstar अपने पुराने गेम्स को वेडनेसडे या फिर थर्सडे को ही रिलीज करता आया है। अब जब से GTA 6 की अनाउंसमेंट हुई है तभी से फ्रैंकलिन के वॉइस एक्टर शॉन फोंटानो और माइकल के वॉइस एक्टर Ned Luke कुछ ज्यादा ही एक्टिव हो गए हैं सोशल मीडिया पे। वो अजीब से क्रिप्टिक पोस्ट डाल रहे हैं, इवन एक पॉडकास्ट में भी अपीयर हुए एंड शॉन ऐसा लगा मानो बताने वाले हैं कि GTA 6 में वो होंगे या फिर नहीं। तो बहुत सस्पेंस बिल्डअप करने के बाद वो कहते हैं कि फ्रैंकलिन GTA 6 में नहीं आने वाला एंड फिर पलट भी जाते हैं और कहते हैं कि नहीं नहीं वो अभी कुछ रिवील नहीं कर सकते।
Franklin Clinton is going to be not in GTA 6.
What the fuck?
What? Dude, what is that?
What the fuck? No!
And and I am officially not making that announcement.
तो यार देखते हैं कि हमारे फेवरेट करेक्टर्स वापस आ रहे हैं GTA 6 में या फिर नहीं। आप बताओ कि आप चाहते हो उन्हें GTA 6 में? अगर आप उन्हें GTA 6 में चाहते हो तो कमेंट करके बताओ। देन रॉकस्टार गेम्स ने अनाउंस किया है कि अब स्पॉटिफाई पे GTA Radio नाम की एक प्लेलिस्ट बना दी गई है। ये ऑफिशियल प्लेलिस्ट है एंड इसमें वो सॉन्ग्स हैं जो आप GTA के गेम्स में रेडियो स्टेशन पे सुनते आए हो, फिर चाहे वो वाइस सिटी हो, GTA 3 हो या फिर even latest GTA online. And आपकी लिसनिंग प्रेफरेंसेस के अकॉर्डिंग ही आपको इस प्लेलिस्ट में सॉन्ग्स रिकमेंड किए जाएंगे, बिकॉज सभी GTA गेम्स अलग एराज में सेट है एंड अलग टाइप का म्यूजिक फीचर करते हैं। तो यार ये बहुत ही अच्छी न्यूज है मेरे अकॉर्डिंग। GTA के रेडियो म्यूजिक बहुत जबरदस्त है एंड उनका अलग फैन बेस है, सो हम एक जगह पे वो सब सुन पाए। सोचो आप ड्राइव कर रहे हो या फिर साइकिलिंग कर रहे हो एंड ये प्लेलिस्ट चला दो, आपको GTA में ड्राइविंग करने की मेमोरीज याद आ जाएंगी। खैर इसमें इंडियन सॉन्ग्स भी हैं लाइक रघुपति राघव राजाराम जो लिबर्टी सिटी स्टोरीज में था। वैसे मेरे को एक और फन फैक्ट पता चला कि GTA 5 का जो ये थीम म्यूजिक है ये एक्चुअली 1968 में आया था। भाई साहब रॉकस्टार का जो टेस्ट है ना म्यूजिक ढूंढने का, वो नेक्स्ट लेवल है। सो यार बस यही थे all the leaks and rumours about GTA 6 जो कि पिछले हफ्ते 10 दिन में देखने को मिले हैं। बाकी मुंबई गलीज का एक्सक्लूसिव गेम प्ले एंड रिएक्शन देखने के लिए आप लेफ्ट वीडियो पे क्लिक करो और स्पाइडरमैन 2 की स्टोरी जानने के लिए राइट वीडियो देखो। ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो, games gossip india चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए। एंड मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep gaming and keep gossiping.